हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपके ही चैनल Fantasy Doctor में एक बार फिर से। जो मैच हम इस वीडियो में कवर करने जा रहे हैं वो होने वाला है यहाँ पे Hobart Hurricane versus Sydney Thunders के बीच जो मैच होने वाला है यहाँ पे Big Bash टी ट्वेंटी का। इस मैच की वीडियो वीडियो इंपॉर्टेंट रहेगी एज ऑलवेज आपके लिए। इस वीडियो में आपके साथ स्मॉल लीग की टीम प्लस ग्रैंड लीग की चार टीम प्लस बाई की पिक्स आपके साथ शेयर करने वाला हूँ और अपडेटेड स्क्वाड आपको बताने वाला हूँ। तो उससे पहले अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल पर नए आए हो तो आपको हमारा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करना बहुत जरूरी है, जिसका नाम है Fantasy Doctor. आपको स्क्रीन पे नाम लिखा हुआ दिखाई दे रहा होगा। सेम नेम से हमारा टेलीग्राम चैनल अवेलेबल है, पर आपको हमारे टेलीग्राम के जो रियल और ओरिजिनल चैनल है उससे कैसे जुड़ना है, आपको करना क्या है कि वीडियो के नीचे जहां कमेंट करते हो वहां आपको हमारे टेलीग्राम चैनल का लिंक मिल जाएगा। सबसे ऊपर ब्लू कलर का लिंक होगा, जैसे उस पर क्लिक करोगे तो टेलीग्राम चैनल ओपन हो जाएगा। Then उसको आपको ज्वाइन कर लेना है। तो ध्यान रखना, अगर आपको हमारे टेलीग्राम के सही और ओरिजिनल वाले चैनल के साथ जुड़ना है तो आपको लिंक का ही यूज़ करना पड़ेगा जो आपको वीडियो के नीचे कमेंट में दिया हुआ है। तो ध्यान से टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लेना जैसे मैंने आपको बताया। तो आते हैं वीडियो के अब मेन पार्ट पे। फर्स्ट ऑफ ऑल बात की जाए कौन सी टीम स्ट्रांग रहेगी, कौन सी टीम वीक रहेगी। यहाँ पे अगर बात की जाए तो पर्सनली मुझे लगता है कि यहाँ पे थंडर्स की टीम स्ट्रांग रहेगी और यहाँ पे इन्वेस्टमेंट आप इस मैच में मीडियम रख सकते हो। बाकी के पिक्स इस मैच में जो आपके लिए रहने वाली है वो तीन रह सकती हैं ये। बाकी इसको अच्छे से एक्सप्लेन करूंगा वीडियो के एंड में, तो इन्वेस्टमेंट से पहले वो पार्ट जरूर देख लेना। बाकी जो नए यूजर्स है जिनको नहीं पता बाई की पिक्स है क्या, तो ऊपर यहाँ पे आपको व्हाइट कलर का टैग दिखाई दे रहा होगा। जैसे उस पर क्लिक करोगे तो वीडियो नीचे यहाँ ओपन हो जाएगी। इस वीडियो पे क्लिक करके इस वीडियो को पूरा देख लेना, आपको समझ आ जाएगा बाई की पिक्स है क्या। तो फिलहाल इस पार्ट को मैं आपके साथ वीडियो के एंड में एक्सप्लेन करने वाला हूँ, तो इन्वेस्टमेंट से पहले वो पार्ट जरूर देख लेना। देखो सिडनी थंडर्स का जो स्क्वाड अनाउंस किया उन्होंने, वो स्क्वाड ये अनाउंस किया है। जेसन सांगा है यहाँ पे, है कुक और कैप्टनसी जेसन सांगा कर रहा है। यहाँ पे बात करें तो कुक है, कटिंग है, डेविस है, डगेट है, then यहाँ पे गाइक्स है, हेल्स है, हसनैन है, होल्ट है, मैकेंड्री है, नायर है, रॉस है, सैम्स है, संधू है, सांगा है, श्री ट्रीमैन और यहाँ पे वाइट मैन है। तो यहाँ पे इनका स्क्वाड ये अनाउंस इन्होंने किया। इनमें से कोई ग्यारह कंफर्म प्लेयर खेलने वाले, वो ग्यारह कौन से है वो आगे डिस्कस करते हैं। बात की जाए यहाँ पे जो होबार्ट हरिकेन ने जो स्क्वाड अनाउंस किया उसमें ये है, गेब बेल के बारे में बात किया तो नया प्लेयर है, हैरी ब्रुक है, टिम डेविड्स है, हैंड्सकॉम है, ज्वेल है, then यहाँ पे लमी छाने है, मैकडर्मट है, मैरेडिथ है, ओवन है, पार्कर है, रॉजर्स है, सैंडर्स है, शॉर्ट है, थॉमसन है, राइट है। तो इनका ये स्क्वाड अनाउंस इन्होंने किया है। इनमें से कोई ग्यारह प्लेयर कंफर्म खेलने वाले, वो ग्यारह कौन से होंगे वो आगे डिस्कस करते हैं। फटाफट से बात करें तो जो वेन्यू रहने वाला है वो रहने वाला है यहाँ पे अरोरा स्टेडियम लॉन्चेस्टन के बारे में, आ, वो, वो ग्राउंड रहने वाला है। और यहाँ पे इस पिच में आप एक सौ पैंसठ के ऊपर स्कोर को एक्सपेक्ट कर सकते हो। और फिलहाल वेदर के बारे में बताऊँ तो थोड़े बादल हो सकते हैं, बट वेदर क्लियर है, रेन का कोई अभी फर्दर चांस नहीं है। ठीक है, तो रेन का भी फिलहाल चांस नहीं है। बाकी अभी तक होबार्ट हरिकेन की टीम ने इस टूर्नामेंट में सोफार पाँच दस मैचेस खेले हैं, पाँच जीती है और पाँच हारी है टीम अभी तक इस टूर्नामेंट में। बाकी अगर बात की जाए पॉसिबल प्लेइंग इलेवन जो टीम की क्या रह सकती है वो आगे डिस्कस करते हैं, आगे आते हैं। तो यहाँ पे पॉसिबल प्लेइंग इलेवन ये रहने वाली मैथ्यू वेड की एब्सेंस में यहाँ पे ओपनिंग आपको सी ज्वेल करते हुए नजर आएगा, जिसने लास्ट मैच में ओपनिंग की थी और इस सीजन उतनी अच्छी फॉर्म में नजर नहीं आए। बाकी अदरवाइज देखे तो लास्ट सीजन देखोगे, उससे पहले वाले सीजन उठा के देखोगे तो ज्वेल अच्छी खासी फॉर्म में था। लेफ्ट हैंड बैट्समैन अभी तक इस सीजन में छः मैचेस में अट्ठासी रन बनाए हैं। आप ले सकते हो, ओपनिंग करने आ रहा है और काफ़ी टेक्निकल साउंड बैट्समैन है, काफ़ी अच्छी बैटिंग करता है, क्रिकेटिंग शॉट्स खेलता है। तो अपनी ग्रैंड लीग की टीम में तो स्पेशल जरूर ट्राई करना है ज्वेल को। बाकी मैकडर्मट अपनी लाइफ की सबसे बेस्ट फॉर्म में चल रहा है, दो सेंचुरीज लगा चुका है और लास्ट मैच में फिर 90 प्लस स्कोर किया। तो कहीं ना कहीं अगर बोले तो यहाँ पे मैकडर्मट अपनी लाइफ की one of the best form में चल रहा है और आठ मैचेस अभी तक चार सौ सत्तावन रन कर चुका है। तो इसे कैप्टन से वाइस कैप्टन से जरूर देख सकते हो। और यहाँ पे मैथ्यू वेड के एब्सेंस में विकेट कीपिंग भी इनके लिए मैकडर्मट करा तो कैचिंग स्टंपिंग के पॉइंट भी यहाँ पे मैकडर्मट को ही मिलेंगे। बाकी पीटर हैंडसॉम के बारे में अगर बात करें, टीम का कैप्टनसी कर रहा है यहाँ पे मैथ्यू वेड के एब्सेंस में। नौ मैचेस में अभी तक एक सौ इकतालीस रन बनाए हैं, फर्स्ट डाउन बैटिंग कर रहा है और काफ़ी क्लासिक बैट्समैन है ऑस्ट्रेलिया के लिए। तीनों ही फॉर्मेट खेल चुका है इंटरनेशनल लेवल में, तो बहुत ही बढ़िया बैट्समैन है, इसलिए मिस मत करना। यहाँ पे हैंड्सकॉम को स्पेशल ग्रैंड लीग में, बट स्मॉल लीग में अगर आपको क्रेडिट का इशू आता है तो आप स्मॉल लीग में भी यहाँ पे हैंड्सकॉम को ले सकते हो, कम क्रेडिट में अवेलेबल है और बहुत अच्छा बैट्समैन है, राइट हैंड बैट्समैन है। बाकी अगर बात की जाते हैं यहाँ पे D'Arcy Short, left arm chinaman spin bowling करता है यहाँ पे लाइक कुलदीप यादव की तरह। और यहाँ पे इस सीजन बैटिंग से थोड़ा स्लो खेल रहा है, बट तीस चालीस रन आप एक्सपेक्ट कर सकते हो और साथ ही साथ एक आधा विकेट निकाल के दे सकता है। डार्सी शॉर्ट दस मैचेस में दो सौ सत्तर रन कर चुका है अभी तक टूर्नामेंट में सोफर और तीन विकेट ले चुका है। और आपको पता ही होगा, आई थिंक आपको शायद नहीं पता, तो Ipl भी खेल चुका है ये राजस्थान रॉयल्स के लिए। तो काफ़ी अच्छा लेफ्ट हैंड बैट्समैन है और वैसे ओपनिंग में काफ़ी अच्छी बैटिंग करता है, बट काफ़ी मैचेस से इसको जो रोल मिला है वो सेकंड डाउन बैटिंग करने का मिला है। तो कहीं ना कहीं से फर्स्ट और सेकंड डाउन बैटिंग करेगा तो कहीं ना कहीं यहाँ पे डार्सी शॉट फर्स्ट और सेकंड डाउन में उतना इसकी बैटिंग एवरेज अच्छी नहीं है जितना ये ओपनिंग में परफॉर्मेंस करता है, but still batting plus bowling दोनों से कंट्रीब्यूट कर सकता है। आप इसे चाहो तो वाइस कैप्टनसी दे सकते हो। बाकी हैरी ब्रुक के बारे में अगर बात किया तो छः मैचेस से सिर्फ बयालीस ही रन स्कोर कर पाया। और यहाँ पे जो इंग्लैंड का प्लेयर है और इंग्लैंड के डोमेस्टिक में जो डी टी ट्वेंटी ब्लास्ट होता है, टी ट्वेंटी जो टूर्नामेंट होता है वहाँ, उसमें अच्छी परफॉर्मेंस देती तो उसी बेसिस में यहाँ पे हैरी ब्रुक को मौका मिला था। बट उस वहाँ पे अच्छी परफॉर्मेंस तो करी, बट यहाँ पे इस सीज़न यहाँ पे अगर बात करें Big Bash में बिल्कुल आउट ऑफ फॉर्म चल रहा है। और एक मैच भी आई थिंक सिर्फ बाईस रन की एक अच्छी इनिंग खेली थी, उसके अलावा देखा जाए तो अभी तक कोई बड़ी इनिंग आई नहीं, सिर्फ छः मैच में बयालीस रन ही स्कोर कर पाया हैरी ब्रुक। बाकी टिम डेविड्स के बारे में बात की जाए तो अपने इस सीज़न आरसीबी के लिए भी खेलते हुए देखा होगा यहाँ पे Ipl में, और ये सिंगापुर के लिए भी खेलता है और, और यहाँ पे ऑस्ट्रेलिया के लिए भी खेलता है। तो कहीं ना कहीं अगर बात की जाए तो यहाँ पे बहुत अच्छा ऑलराउंडर है यहाँ पे टिम डेविड्स और काफ़ी अच्छी क्लीन हिटिंग बैटिंग करता है। दस मैचेस में 120 रन कर चुका है, पार्ट टाइम स्पिन बॉलिंग करता है, दो विकेट भी निकाल चुका है। आप स्मॉल लीग और ग्रैंड लीग दोनों में टिम डेविड्स को दे सकते हो, क्योंकि ये इसका रोल जो है वो फिनिशिंग में आके हिटिंग करना और पावरफुल हिटर है यहाँ पे टिम डेविड्स।
बाकी अगर बात की जाए यहाँ पे है जॉर्डन थॉमसन जो कि राइट आर्म फास्ट बॉलर है और ये इंग्लैंड का प्लेयर है। इसका भी टी ट्वेंटी ब्लास्ट में परफॉर्मेंस अच्छा रहा था तो इसीलिए इसको इस सीज़न मौका मिला। बट इस सीज़न सिर्फ एक मैच में अगर देखोगे तो जॉर्डन थॉमसन ने तीन विकेट निकालते हैं, अदरवाइज उसका कुछ खास सीज़न रहा नहीं है। Big Bash में जॉर्डन थॉमसन का फास्ट बॉलर है और थोड़ी बहुत बैटिंग कर लेता है। छः मैचेस अभी तक बारह रन बनाए और सिर्फ चार विकेट ले पाया। टॉम रॉजर्स का सीजन बहुत ही आउटस्टैंडिंग रहा है, नौ मैचेस से पंद्रह विकेट ले चुका है और पचास रन बना चुका है। तो इसलिए कहीं ना कहीं टीम से मिस मत करना, थोड़ी बहुत बैटिंग कर लेता है और बॉलिंग से बहुत अच्छी फॉर्म में चार ओवर पूरे कंफर्म कंप्लीट करेगा। टॉम रॉजर्स फास्ट बॉलर है। बाकी मिच ओवन को लास्ट मैच में मौका मिला था और लास्ट राइट आर्म फास्ट बॉलर है और डेथ ओवर से बॉलिंग कर रहा है मेरेडिथ और रॉजर्स के साथ। तो इसलिए कम क्रेट में आपको अगर आपका इशू आता है तो कहीं ना कहीं आप ओवन के साथ भी जा सकते हो। आपको तीन से चार ओवर डालते हुए नजर आएगा और अभी तक दो मैचेस खेला जहां दो विकेट लिए हैं। बाकी संदीप लामिछाने एक स्पिन बॉलर है, दस मैचेस में अभी तक सोफा टूर्नामेंट में दस विकेट निकाल चुका है और बैटिंग से तेईस रन स्कोर किया। नेपाल का आ, कैप्टन है अब यहाँ पे नया यहाँ पे लामिछाने और लेग स्पिन बॉलर है, तो कहीं ना कहीं अपनी टीम में आप पिक कर सकते हो। और आपको शायद पता हो तो Ipl भी खेल चुका है लामिछाने। बाकी यहाँ पे राइले मेरेडिथ मेरे अकॉर्डिंग की टीम का सबसे बेस्ट फास्ट बॉलर और विकेट टेकर है। आपने लास्ट सीजन Ipl में खेलते हुए देखा होगा उसको पंजाब किंग्स के लिए आठ करोड़ में बाई किया था पंजाब किंग्स ने, क्योंकि इसकी बॉलिंग में पेस काफ़ी अच्छी है और लास्ट दो तीन सीजन से Big Bash में दबा के विकेट ले रहा है और इस सीजन भी देखोगे तो सात मैच में दस विकेट ले चुका है, चार ओवर पूरे कंफर्म करेगा, इंपॉर्टेंट बनेगा, एक दो विकेट आप डेफिनेटली एक्सपेक्ट कर सकते हो राइले मेरेडिथ से। डेथ ओवर्स में इनके लिए राइले मेरेडिथ, टॉम रॉजर्स और मिच ओवन बॉलिंग करते हुए नजर आएंगे पंद्रह से बीस ओवर के बीच में, जहां विकेट मिलने के चांस हाई रहते हैं। बाकी बेंच में जो बैठे हैं उसमें विल पार्कर है जिसने दो मैच में पच्चीस रन बनाए, कोई विकेट नहीं मिला। मैक राइट ने एक मैच में छः रन मारे हैं। जी बेल नया प्लेयर है और विल सैंडर्स, तो ये दो नाम है यहाँ पे, विल सैंडर्स और जी बेल। और इनके अगर खेलते हुए तो कोई इंपॉर्टेंस रहेगी नहीं और वैसे मुझे लगता है कि इनका कोई चांस बनता नहीं है प्लेइंग इलेवन में। और एलिस वगैरह भी फिट नहीं है तो एलिस का स्क्वाड में नाम भी नहीं, तो यहाँ पे जो है प्लेयर रहने वाले हैं वो यही है। बाकी अगर नीचे चेक करोगे तो सारे प्लेयर्स ऐसे जिनका स्क्वाड में नाम नहीं, तो इसलिए इनकी इंपॉर्टेंस वैसे ही कम हो जाती है। बाकी अगर बात की जाए तो इंपॉर्टेंट प्लेयर मेरे लिए यहाँ पे रहने वाला है ज्वेल ज्वेल ग्रैंडलिंग में। स्मॉलिंग में बोलूँगा तो मैकडर्मट है, हैंड्सकॉम है, शॉर्ट है, टिम डेविड्स है, बॉलिंग में रॉजर्स है और यहाँ पे मेरेडिथ है। और ग्रैंड लीग में आप ट्राई कर सकते हो लामिछाने को, ओवन को और सी ज्वेल को, ये आपके लिए ग्रैंड लीग के पिक रहने वाली है। बाकी थंडर्स के बारे में बात की जाए, थंडर्स की टीम ने अभी तक दस मैचेस खेले जिसमें सात मैच विन करे और सिर्फ तीन मैच हारे हैं। पॉइंट्स टेबल पे सेकंड नंबर पे और काफ़ी अच्छे बोले तो यहाँ पे परफॉर्मेंस रही है, सिर्फ दो तीन ही मैच हारे दस मैच और सात मैच विन करा है। पॉसिबल प्लेइंग इलेवन के बारे में बात की जाए तो यहाँ पे क्या रह सकती है इनकी, मैथ गाइक्स आपको ओपनिंग करते हुए नजर आएगा, साथ ही साथ इनके लिए जो विकेट कीपिंग कर रहा है वो बैक्स्टर होल्ड कर रहा है लास्ट मैच में, तो यहाँ पे गाइक्स को सिर्फ ऐसा प्लेयर बैट्समैन खेल रहा है। तो ध्यान देने वाली बात है, टॉस के पता चलेगा या तो गाइक्स विकेट कीपिंग कर सकता है या तो बैक्स्टर होल्ट। अगर बैक्स्टर होल्ट खेलेगा तो फिर हंड्रेड परसेंट चांस है कि बैक्स्टर होल्ट ही विकेट कीपिंग करते नजर आएगा, क्योंकि एक विकेट है, विकेट कीपर है।
बाकी यहाँ पे गाइक्स एज अ बैट्समैन खेला, लेफ्ट हैंड बैट्समैन, और काफ़ी अच्छी हिटिंग कर रहा है। दस मैचेस में अभी तक दो सौ सड़सठ रन कर चुका है। लास्ट टू लास्ट मैच में 93 रन की एक अच्छी इनिंग खेली थी यहाँ पे मैथ गाइक्स ने। तो मैथ गाइक्स के बाद मैं टीम में जाने वाला हूँ, ओपनिंग करने वाले वाला आपका विकेट कीपिंग सेक्शन में बेस्ट ऑप्शन नजर आएगा मैथ गाइक्स। बाकी यहाँ पे एलेक्स हेल्स के बारे में अगर बात की जाए तो यहाँ पे आठ मैच है वन एट्टी नाइन रन कर चुका है। अभी तक उतनी अच्छी फॉर्म में नहीं था इस सीजन, बट लास्ट मैच में हाफ सेंचुरी लगाई है तो कहीं ना कहीं एक अच्छी फॉर्म में नजर आया वापस। तो हेल्स से एक्सपेक्टेशन जो काफ़ी रहेंगे क्योंकि एक ऐसा प्लेयर है जो इंटरनेशनल लेवल खेल चुका है और इंटरनेशनल लेवल पे हो या फिर Ipl हो, वर्ल्ड वाइड जितनी भी लीग से खेल चुका है और बहुत एक्सपीरियंस प्लेयर है। और एक दो इनिंग्स चाहिए थी ऐसे प्लेयर्स को फॉर्म में आने के लिए और लास्ट मैच में वो इनिंग आ चुकी है। तो होप करते हैं एलेक्स हेल्स एक अच्छी फॉर्म में नजर आएगा। आप ग्रैंड लीग में वाइस कैप्टनसी या कैप्टनसी भी दे सकते हो हिल्स को। लास्ट सीजन बहुत अच्छा रहा था, लास्ट सीजन Big Bash में सेंचुरी भी लगाई थी यहाँ पे एलेक्स हेल्स ने। बाकी जेसन सांगा के बारे में बात की जाए तो टीम का कैप्टन है, सात मैचेस में दो सौ चौरानवे रन अभी तक सोफार इस टूर्नामेंट में स्कोर किए हैं और लीडिंग रन गेटर इस सीजन यहाँ पे सिडनी थंडर्स के लिए और तीन तीन विकेट भी ले चुका है, लेग स्पिन बॉलिंग करता है। और यहाँ पे बात की जाए तो यहाँ पे क्रिस ग्रीन के एब्सेंस में कैप्टनसी करने वाला जेसन सांगा और अंडर नाइनटीन का कैप्टन रह चुका है यहाँ पे 2018-19 में जब अंडर नाइनटीन वर्ल्ड कप हुआ था ऑस्ट्रेलिया का, जेसन सांगा। तो काफ़ी अच्छा एक्सपीरियंस है यहाँ पे सांगा को कैप्टनसी का और यहाँ पे सात मैच में दो सौ चौरानवे रन कर चुका है और बहुत अच्छी फॉर्म में है। तो कहीं ना कहीं आपको टीम में ले सकते हो, इवन वाइस कैप्टनसी कर सकते हो। बाकी डैनियल सैम्स, मैं हमेशा से कहता था कि काफ़ी डेंजरस ऑलराउंडर और लास्ट मैच में 98 नट आउट की जो इनिंग खेली है उसने प्रूफ कर दिया कि कितना तगड़ा ऑलराउंडर है और यहाँ पे गेम चेंज कर देता है किसी मोमेंट में आके और आपको तीन से चार ओवर डालते नजर आएगा। और अभी तक इस टूर्नामेंट में दस मैच में एक सौ बासठ रन कर चुका है, चौदह विकेट्स निकाल चुका है। तो अपनी टीम में कैप्टनसी और वाइस कैप्टनसी के लिए बहुत बेस्ट पिक रहने वाला है डैनियल सैम्स। बाकी ओलिवर डेविस के बारे में बात की जाए तो अभी तक आपको बता दूं डैनियल सैम्स जो अभी टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप का जो स्क्वाड रहा था ऑस्ट्रेलिया का जिसमें जीती है, उसमें स्क्वाड में नाम था सैम्स का। बाकी है ओलिवर डेविस चार मैच में इकसठ रन कर चुका है। हिटिंग टाइप बैट्समैन है, थोड़ा भरोसेमंद नहीं है, थोड़ा लास्ट का ये रोल है कि आके हिटिंग करना है, तो इसलिए थोड़ा इंपॉर्टेंट नहीं रहेगा, स्मॉल लीग में इंपॉर्टेंट नहीं रहने वाला। बाकी बैन कटिंग के बारे में अगर बात की जाए तो यहाँ पे टीम इसको यूटिलाइज नहीं कर रही, अदरवाइज मेरे अकॉर्डिंग सैम्स की कैपेबिलिटी वाला ऑलराउंडर है और आपने इसको वर्ल्ड कप वर्ल्ड कप मतलब बोलूँगा Ipl वगैरह में खेलते हुए देखा होगा, ऑस्ट्रेलिया के इंटरनेशनल में खेलते हुए देखा होगा। और 2016 में जब सनराइजर्स हैदराबाद टी ट्वेंटी और Ipl का जब टाइटल जीती थी तो जो मेन रोल प्ले किया था उसमें बैन कटिंग ने ही रोल प्ले किया था। तो अभी फ़िलहाल टीम इसको इतना ज़्यादा ओवर करवा नहीं रही है, एक आधा ओवर मैक्सिमम टीम करवा रही है, अगर किसी मैच में करवाती है, अदरवाइज सिर्फ एज अ बैट्समैन ही कटिंग खेल रहा है। तो बैटिंग के पॉइंट ऑफ व्यू से कटिंग का बैटिंग ऑर्डर भी नीचे और थोड़ा इतना इंपॉर्टेंट नहीं रहेगा हमारे लिए। बाकी है बैक्स्टर होल्ड जो कि विकेट कीपिंग कर रहा है, एक मैच खेला जहाँ दो रन मारे लास्ट मैच में।
बाकी नेथन मैकेंड्रू ने इस सीज़न उतने परफॉर्मेंस अच्छी नहीं की है, नौ मैच में सिर्फ आठ ही विकेट निकाले, अदरवाइज दस बारह विकेट तो मैं एक्सपेक्ट करता था यहाँ पे। और साथ ही साथ बैटिंग से कुछ भी कंट्रीब्यूशन इस सीज़न रहा नहीं है बल्ले के साथ, और कहीं ना कहीं लास्ट सीज़न तक उठा के देखोगे तो बैटिंग भी अच्छी कर लेता है मैकेंड्रू, बट इस सीज़न बैटिंग का उतना मौका नहीं मिल पाया। बाकी हमें बात करें यहाँ पे गुरिंदर फास्ट बॉलिंग कर रहा है। बाकी यहाँ पे गुरिंदर संधू ने लास्ट टू लास्ट मैच में हैट्रिक ली है और अभी तक इस टूर्नामेंट में छः मैचेस में आठ विकेट ले चुका है और कहीं ना कहीं ऐसा बॉलर है जिसके पास वेराइटीज़ है, स्लोअर वन डालता है और अपने स्लोअर वन से विकेट निकाल के देता है। और ऑस्ट्रेलिया के लिए आपको नहीं पता तो बता दो, इंटरनेशनल खेल चुका है गुरिंदर संधू। बाकी यहाँ पे मोहम्मद हसनैन दो मैचेस छः विकेट निकाल चुका है और दोनों ही मैचेस में तीन तीन विकेट निकाले हैं। पाकिस्तान का फास्ट बॉलर है, मेरे लिए इंपॉर्टेंट बनेगा, मैं टीम में जाके लेके जाने वाला हूँ। बाकी तनवीर सांगा जो कि लेग स्पिन बॉलर है, सात मैचेस में दस विकेट ले चुका है। आप दो विकेट एटलीस्ट एक्सपेक्ट कर सकते हो यहाँ पे सांगा से और आप टीम में लेके जा सकते हो, लेग स्पिन बॉलर है। बाकी अगर बात की जाए डेथ ओवर्स में जो इनके लिए बॉलिंग करने वाले डैनियल सैम से मोहम्मद हसनैन है और गुरिंदर संधू आपको बॉलिंग करते हैं नजर आ सकते हैं, इसलिए इन पर ध्यान बनाए रखना। बाकी बेंच में जो प्लेयर बैठे हैं एलेक्स रोस, मुझे लगता है कहीं ना कहीं चांस बन सकता है यहाँ पे ओलिवर डेविस की जगह एलेक्स रोस का, क्योंकि एलेक्स रोस ने अभी तक छः मैचेस में एक सौ इक्यासी रन स्कोर किया, स्टार्टिंग के दो मैचेस में लगातार हाफ सेंचुरी भी लगाई थी। बाकी ब्रेंडन डॉगेट ब्रेंडन डॉगेट ने सिर्फ एक मैच खेला जहां कोई विकेट नहीं मिला, फास्ट बॉलर है। जोनाथन कुक लेग स्पिन बॉलर है, तीन मैच तीन विकेट लास्ट सीजन की परफॉर्मेंस है। क्रिस ट्रीमैन ने भी लास्ट सीजन में तीन मैच में तीन विकेट लिए थे, ये भी फास्ट बॉलर है। बाकी ट्रीमैन के बारे में बात की जाए तो बता दिया मैंने, आते हैं यहाँ पे सैम सैम बैटमैन, तीन मैच में पच्चीस रन स्कोर किया, खेलता है तो ओपनिंग करने आता, बट मुझे लगता कोई चांस बन पाएगा क्योंकि ऑलरेडी यहाँ पे ओपनिंग स्लॉट फुल है। बाकी ए नायर ने सिर्फ एक मैच खेला जहाँ कोई विकेट नहीं मिला और ऑफ स्पिन बॉलिंग करता है। बाकी इंपॉर्टेंट बोलोगे मेरे लिए यहाँ पे रहने वाला है मैथ गाइक्स, हेल्स, सांगा, सैम्स, चार प्लेयर हो गए, पांच बोलोगे गुरिंदर संधू, हसनैन, तनवीर सांगा है। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट प्लेयर रहने वाले हैं आपके लिए थंडर्स की टीम से। फिलहाल आपको एक स्मॉल लीग की टीम और तीन से चार ग्रैंड लीग की टीम देने वाला हूँ। पहले स्मॉल लीग की टीम को डिस्कस करते हैं, इसमें एक आधा चेंज कर सकते हो, हल्का सा आपको क्रेडिट का इशू आएगा, मैं पहले ही बोल रहा हूँ, इसलिए आपको एक आधा चेंज बताया तो क्या कर सकते हो। देखो मैंने लिया है यहाँ पे विकेट कीपिंग में गाइक्स, किसी गाइक्स के अलावा आपके पास कोई और भी बेटर ऑप्शन नहीं है, क्योंकि बिलिंग्स नहीं खेलने वाला, वेड नहीं खेलने वाला, कॉक्स नहीं खेलने वाला, होल्ड खेलेगा बट बैटिंग ऑर्डर काफ़ी नीचे और ना ही इतना कोई डेंजरस प्लेयर है, तो गाइक्स आपके लिए one of the best option है। बैक ड्रमट को लिया यहाँ पे मैंने, सांगा को लिया और हेल्स को लिया। बाकी कटिंग एज अ बैट्समैन खेल रहा है और काफ़ी नीचे बैटिंग ऑर्डर, इसलिए मैं कटिंग को नहीं ले रहा। आप हैंड्सकॉम के साथ जा सकते हो, फर्स्ट डाउन बैटिंग करा प्लस टीम के लिए कैप्टनसी करेगा यहाँ पे हरिकेन्स के लिए। और दूसरा ऑप्शन यहाँ पे सी ज्वेल सिर्फ तेरह परसेंट सिलेक्शन रेट है, ओपनिंग करने आ रहा है। बाकी बोलूँगा तो डेविस वगैरह उतने इंपॉर्टेंट नहीं रहने वाले, इनके अलावा और कोई अच्छा ऑप्शन नहीं है। फिलहाल मैं इन तीनों के साथ जा रहा हूँ और यहाँ पे आप एक आधा चेंज कर सकते हो, मैं आपको बता दूंगा क्या चेंज कर सकते हो। मैंने सैम्स को लिया, यहाँ पे शॉर्ट को लिया है और यहाँ पे मैंने मिच ओवन को मुझे लेना पड़ रहा है, क्रेट का इशू आ रहा है मुझे इसलिए, अदरवाइज मैं आपको बता दूंगा कि आप क्या क्या चेंजेस कर सकते हो। यहाँ पे आप टिम डेविड के साथ जा सकते हो अगर आपको क्रेट का इशू ना हो, क्योंकि पार्ट टाइम बॉलिंग करेगा और साथ ही साथ बैटिंग से कंट्रीब्यूट कर सकता है, तो लास्ट में आके फिनिशिंग का रोल प्ले कर सकता है। तो यहाँ पे अगर आपका क्रेट का इशू नहीं आ रहा तो आप यहाँ पे ओवन की जगह टिम डेविड के साथ जा सकते हो। बाकी फिलहाल मैं तीन ऑलराउंडर के साथ जा रहा हूँ, तीन मतलब ऑलराउंडर सेक्शन में तीन प्लेयरों के साथ इनके साथ जा रहा हूँ।
बॉलिंग में मैंने मैरेज को लिया, यहाँ पे रॉजर्स को लिया, संधू को लिया, पे मैंने लिया है चौथा प्लेयर मोहम्मद हसनैन। बाकी आप क्या कर सकते हो यहाँ पे, अब मैरेज को ड्रॉप करके आप या तो तनवीर संघा के साथ जा सकते हो, बट उसमें क्या है कि फिर आप मिच ओवन को ड्रॉप नहीं कर सकते, फिर भी आपको लेना पड़ेगा मिच ओवन। उस केस में क्या कर सकते हो यहाँ पे आप लमी छाने या फिर मैक एंड्रू के साथ जा सकते हो रॉजर्स को ड्रॉप करके, और नीचे और कोई इतना अच्छा ऑप्शन नहीं रहेगा आपके लिए फ़िलहाल। या तो आप ऐसा करो या फिर मिच ओवन को ड्रॉप करके आप यहाँ पे जाओ टिम डेविड्स के साथ, और या फिर आप जा सकते हो हैंड्सकॉम या फिर ज्वेल के साथ। और अगर आपको बॉलर पिक करना है तो बॉलर में आप यहाँ पे मैक एंड्रू और लमी छाने को ले सकते हो। तो ये चेंजेस आप कर सकते हो टीम में। अगर आपको यहाँ पे मिच ओवन को लेना है और यहाँ पे डेविड्स उसको, तो इसके लिए आपको रायले मैरेज को ड्रॉप करना पड़ेगा, ठीक है। तो ये चेंज आपको कर सकते हो। बाकी फिलहाल मेरी स्मॉल लीग की टेम्परेरी टीम जो रहेगी वो ये रहेगी। कैप्टनसी में देके जाऊँगा यहाँ पे डैनियल सैम्स को, वाइस कैप्टनसी मैकडर्मट है, डार्सी शॉर्ट है, जेसन सांगा है, हेल्स है। तो ये कुछ ऑप्शन है आपके पास वाइस कैप्टनसी के लिए, बट कैप्टनसी में जा रहा हूँ डैनियल सैम्स के साथ। ग्रैंड लीग की टीम वन जो रहने वाली है आपके लिए वो ये रह सकती है। यहाँ मैंने ज्वेल को ट्राई करा है, यहाँ मैंने कैप्टनसी सैम्स को दिया, वाइस कैप्टनसी मैंने यहाँ पे शॉर्ट को दिया, यहाँ पे मिच ओवन के साथ ही गया हूँ। फिलहाल बॉलिंग सेक्शन में मैंने यहाँ पे एक चेंज किया, वो है तनवीर संघा को लिया है संधू की जगह। ग्रैंड लीग की टीम टू के बारे में अगर बात की जाए तो यहाँ पे मैंने मराइले मैरेज को ड्रॉप करा, मैकेंड्री को लिया है और captaincy Sams, vice captaincy Hasnain को दिया है। यहाँ पे मैंने डेविड्स को लिया है और फिलहाल मैंने ये टीम रखी है। तो ये ग्रैंड लीग की टीम टू बन गई आपके लिए। अब ग्रैंड लीग की टीम थ्री के बारे में अगर बात की जाए तो ग्रैंड लीग की टीम थ्री जो रहने वाले मैंने कैप्टनसी मैकडर्मट और वाइस कैप्टनसी हिल्स को दिया है। और यहाँ पे आप चाहो तो क्या चेंज कर सकते हो फिलहाल, और मैंने ज़्यादा कोई चेंज किया नहीं है ना, ऑलराउंडर में सेम स्मॉल लीग वाली है। ग्रैंड लीग की टीम फोर जो रह सकती है वो ये रह सकती है। मैंने कैप्टनसी सैम्स को वाइस कैप्टनसी शॉर्ट को आप चाहो तो यहाँ पे एक टीम में वाइस कैप्टनसी आप दे सकते हो, ये टीम में ऑलरेडी हम शॉर्ट को ट्राई कर सकते हो, वाइस कैप्टनसी यहाँ पे हम सांगा के साथ जा सकते हैं। और यहाँ पे अगर बात की जाए तो यहाँ पे मैंने बॉलिंग में ये तीन ऑप्शन इनकी टीम से लिए, दो यहाँ से लिए। तो ये और विकेट कीपिंग में मैंने हॉल्ट थोड़ा डिफरेंट किया हूँ। ये रिस्की टीम रहेगी ग्रैंड लीग की टीम फोर वाली। तो फिलहाल आपको एक स्मॉल लीग की टीम और ग्रैंड लीग की चार टीम दे चुका हूँ। बाकी बाई की पिक, बाकी फाइनल टीम जो होगी वो आफ्टर टॉस आपको टेलीग्राम पे मिल जाएगी, तो टेलीग्राम चैनल जरूर ज्वाइन कर लेना। उसका लिंक आपको वीडियो के नीचे कमेंट में मिल जाएगा, सबसे ऊपर ब्लू कलर का लिंक होगा। जैसे इस पर क्लिक करोगे टेलीग्राम चैनल ओपन हो जाएगा, देन उसको आपको ज्वाइन कर लेना। अब आते हैं बाई की पिक के ऊपर। तो बाई की पिक मेरे ये थे कि यहाँ पे सैम्स तीन से चार ओवर डालने वाला, डेथ ओवर से बैटिंग कर, बॉलिंग करेगा और साथ ही साथ लास्ट मैच टीम ने ऊपर प्रमोट भी किया है। तो ऐसा प्लेयर है तीस चालीस रन कर सकता है बहुत कम बॉलों में, और ऐसा प्लेयर है कि यहाँ पे गेम चेंजर बन सकता है और साथ ही साथ बॉलिंग में आप दो विकेट एक्सपेक्ट कर सकते हो सैम से। बाकी यहाँ पे अगर बात की जाए दूसरा ऑप्शन है मोहम्मद हसनैन ने अभी तक दो मैचेस में तीन तीन विकेट लिया है। अगर दो विकेट भी लेता है तो आपको प्रॉफिट दे सकता है, साथ ही अगर एक आधा कैच भी कर जाए तो आपको बोलूँगा कि डबल प्रॉफिट से ऊपर हो सकता है, डबल प्रॉफिट हो सकता है। बाकी यहाँ पे अगर बात की जाए तो यहाँ पे डार्सी शॉट के बारे में अगर बात की जाए तो आप इनके लिए सेकंड डाउन बैटिंग करेगा और साथ ही साथ एक से दो ओवर भी करेगा तो एक आधा विकेट साथ ही साथ बीस पच्चीस रन आप एक्सपेक्ट कर सकते हो यहाँ पे डार्सी शॉट से। तो फिलहाल ये मेरे अकॉर्डिंग ये बाई की पिक रहने वाले मीडियम, ठीक है। बाकी आ, वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब करना, सब्सक्राइब का रेड बटन नीचे दिखाई दे रहा होगा उसको दबा देना और घंटी दबाना ताकि वीडियो की नोटिफिकेशन और मैसेज आपको सबसे पहले आए जब भी वीडियो अपलोड करूँ। दोस्तों और फ्रेंड के साथ जरूर शेयर कर सकते हो। कमेंट में कोई भी क्वेश्चन पूछा और रिप्लाई करूंगा जब भी रीड करूंगा। टेलीग्राम चैनल जरूर ज्वाइन कर लें, उसका लिंक आपको वीडियो के नीचे कमेंट में मिल जाएगा। तो मिलते हैं फिर फाइनल टीम में टेलीग्राम पे। जय हिंद दोस्तों, बाय बाय।